क्रिकेट की इंसाइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिले हैं क्रिकेट की एक्स्क्लोसिव खबरें भारत ने दूसरे टेस्ट मैच में वेसंडीज की हालत बेहद खराब कर दी और अकेले जस्परी दुम्रा ने विंडीज को कहीं का नहीं छोड़ा जसी ने सिर्फ सोलर रन पर छे विकेट ले लिए और इसमें शानदार हैट्रिक भी शामिल थी हलंकि हैट्रिक नहीं होने वाली थी जी हाँ सारे खिलाड़ी चुप हो गई अपील तक नहीं की गई और बुम्रा भी निराश हो गई मगर फिर हुआ बड़ा चमतकार और हो गई हैट्रिक तो क्या हुआ मैदान में ड्रामा आपको सब कुछ बताते हैं और आप भी बुम्रा और विराट के लिए कमेंट जरूर करें आपको अंत में हम इसका पूरा वीडियो भी आपको दिखाएंगे तो विंडीज की पारी के नवे अवर में दूसरी और तीसरी गैंद पर बुम्रा ने लगातार दो गैंद उपर दो विकेट ले लिए और हैट्रिक बॉल पर रोस्टन चेज बुम्रा के सामने थे बुम्रा की गैंद जाकर रोसन चेज के पैरों पर लगी लेकिन अमपायर ने आउट नहीं दिया जी हाँ अमपायर ने साफ साफ आउट देने से इंकार कर दिया यहां तक कि किसी भी खिलाडी ने अपील तक नहीं की साथे खिलाडी सिर्फ अपने सिर पर और मुपर हाथ रखकर निराशा जाहिर कर रहे थे बुम्रा खुद भी निराश हो चुके थे कि उनकी हैट्रिक का चांस छूट गया मगर कप्तान विराट कोली तो बिलकुल अलग रंग में थे कोली ने सब को कहा कि रोस्षन चेंज आउट है मकर किसी आउट हैं अमपाय ने रिप्ले में देखा दो बॉल लेग स्टम को हिट कर रही थी यानि रोस्टन चेज आउट थे और विराट का फैसला बिलकुल धोनी की ही तरह सटीक साबित हुआ और अकेले विराट इस फैसले के साथ अड़े रहे जो सही साबित हुआ और बुम्रा को पूरी तर और विराट के चमतकार का वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन में दिये लिंक पर क्लिक करें साथ ही वीडियो को शेर भी करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय देना बिलकुल न भूलें फ्लेम मीडिया रिपोर्ट